नमस्कार, द एंगल में आप सभी का स्वागत है। इस वक्त की अहम खबरें लेकर मैं हूँ आपके साथ नीतू शर्मा। सबसे पहले नजर डालेंगे सुर्खियों पर। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में सुरक्षा बलों पर आतंकी हमला, एक जवान शहीद, एक घायल, सेना ने तेज किया तलाशी अभियान। राजस्थान में कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा 6000 पार, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने प्रदेश में कोरोना रिकवरी पर जताया संतोष। राजस्थान में पीसीसी में मनाई गई पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की पुण्यतिथि, प्रदेशाध्यक्ष सचिन पायलट ने दी श्रद्धांजलि, भाजपा पर साधा निशाना। और राजस्थान के चिकित्सा मंत्री ने वितरण के लिए जारी किया आयुष का इम्यूनिटी बूस्टर, जयपुर, जोधपुर और श्रीगंगानगर जिले में किया जाएगा वितरित। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में आतंकियों ने नाका पार्टी पर हमला किया। इस दौरान जम्मू कश्मीर पुलिस के दो जवान घायल हो गए। घायल जवानों को उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहाँ उपचार के दौरान जम्मू कश्मीर पुलिस में हेड कांस्टेबल के पद पर तैनात अनूप सिंह शहीद हो गए हैं, जबकि कांस्टेबल मोहम्मद इब्राहिम गंभीर रूप से घायल है। उनका इलाज चल रहा है। उधर सुरक्षा बलों ने इलाके की घेराबंदी कर तलाशी अभियान शुरू कर दिया है। इससे पहले श्रीनगर जिले के बाहरी इलाके पादंच चैक में आतंकियों ने सीमा सुरक्षा बल के एक नाके पर हमला कर दिया। हमले में दो जवान शहीद हो गए। हमले के बाद आतंकी मौके से फरार हो गए। आतंकी दोनों जवानों के हथियार भी ले गए। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार को राहत देते हुए शिक्षा मित्रों की याचिका को खारिज कर दिया है। इसके साथ ही अब उनहत्तर हजार प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती का रास्ता साफ हो गया है। याचिकाकर्ताओं की दलीलें सुनने के बाद न्यायमूर्ति उदय उमेश ललित, न्यायमूर्ति शांतनु और न्यायमूर्ति विनीत शरण की पीठ ने याचिका को खारिज कर दिया। सुनवाई के दौरान उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से पेश हुए सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता और बेसिक शिक्षा बोर्ड की ओर से पेश हुए राकेश मिश्रा को कुछ भी बोलने की जरूरत नहीं पड़ी। शिक्षा मित्रों की तरफ से मुकुल रोहतगी ने अदालत में दलीलें रखते हुए कहा कि एकल पीठ ने हमारे दावे के समर्थन में फैसला दिया था, लेकिन डिवीजन ने हमारे पक्ष को पूरी तरह से नहीं सुना। दलीलें सुनने के बाद अदालत ने याचिका को खारिज कर दिया। कर्नाटक के शिवमोगा जिले में कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। एफआईआर में आरोप लगाया गया है कि कांग्रेस पार्टी ने सोशल मीडिया पर पीएम केयर्स फंड को लेकर गलत जानकारी प्रसारित की है। एफआईआर में दावा किया गया है कि 11 मई को कांग्रेस पार्टी की तरफ से गलत दावे किए गए और सरकार पर झूठे आरोप लगाए गए। इसमें पीएम केयर्स फंड से भी कुछ संबंधित आरोप लगाए गए जो कि गलत थे। इसके आधार पर कांग्रेस अध्यक्षा के खिलाफ भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ तिरपन, पाँच सौ पाँच के तहत एफआईआर दर्ज की गई है। प्रवीण नाम के स्थानीय वकील ने यह एफआईआर दर्ज कराई है, जिसमें उसने अपील की है कि सोनिया गांधी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए।
भारतीय रेलवे जल्द ही टिकटों की ऑफलाइन बुकिंग भी शुरू करने जा रहा है। 22 मई से यह सुविधा देश के लगभग एक दशमलव सात लाख कॉमन सर्विस सेंटर्स पर उपलब्ध होगी। फ़िलहाल रेलवे स्टेशन के टिकट काउंटर्स पर टिकट नहीं मिलेंगे। उसके लिए अगले दो तीन महीनों में व्यवस्था की जाएगी। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि इस बारे में प्रोटोकॉल तैयार किया जा रहा है। गोयल ने यह भी कहा कि वक्त आ गया है कि भारत को सामान्य हालात की तरफ़ ले जाया जाए। रेलवे जल्द ही और ट्रेनें भी शुरू करने जा रहा है। रेलवे ने 100 जोड़ी ट्रेन की लिस्ट जारी की है जो ऑपरेशनल होंगी। इनमें दुरंतो, संपर्क क्रांति, जनशताब्दी और पूर्वा एक्सप्रेस जैसी मशहूर ट्रेनें शामिल हैं। इन ट्रेनों में एसी और नॉन एसी दोनों तरह के कोच होंगे। कोई भी कोच अनरिजर्व नहीं होगा। इन ट्रेनों का किराया सामान्य होगा। आज इन ट्रेनों की बुकिंग भी आईआरसीटीसी पर स्टार्ट हो गई। दो घंटे के भीतर डेढ़ लाख टिकटें बिक गए। उत्तर प्रदेश के रायबरेली से सदर विधायक अदिति सिंह को कांग्रेस पार्टी से निलंबित कर दिया है। वह कांग्रेस में महिला विंग की महासचिव भी थी। पार्टी ने उन्हें बाहर का रास्ता दिखाया है। पार्टी के इस फैसले पर अदिति सिंह ने कहा कि वह फैसले का स्वागत करती हैं। एक दिन पहले ही अदिति ने कांग्रेस और बीजेपी के बीच चल रहे बस पॉलिटिक्स में ट्वीट करके अपनी ही पार्टी को निशाने पर लिया था। अदिति सिंह पर कांग्रेस ने पार्टी विरोधी गतिविधियाँ करने का आरोप लगाया है। अदिति सिंह को पार्टी ने कारण बताओ नोटिस जारी करके जवाब मांगा है। फ़िलहाल वह पार्टी और पार्टी की महिला विंग के पदाधिकारी के पद से निलंबित रहेंगी। आपको बता दें कि यूपी सरकार और प्रियंका गांधी के बीच चल रही बस पॉलिटिक्स को लेकर कांग्रेस के विधायक और गांधी परिवार की बेहद नजदीकी माने जाने वाली अदिति सिंह कांग्रेस पर बरसी थी। उत्तराखंड में कोरोना वॉरियर्स की अहम भूमिका निभाने वाले परिवहन कर्मियों को तीन माह से वेतन नहीं मिला है। ऐसे में परिवहन चालकों के सामने रोजी रोटी का संकट पैदा हो गया है। वर्तमान समय में परिवहन कर्मी अपनी जान हथेली पर रखकर लोगों को उनके गंतव्य तक पहुँचाने का काम कर रहे हैं। लालकुआ रेलवे जंक्शन का उत्तराखंड प्रवासियों को लेकर जो भी ट्रेन पहुँच रही है, उन प्रवासियों को पर्वतीय जनपदों में उनके घरों तक पहुँचाने के लिए यह परिवहन निगम के चालक, परिचालक जान हथेली पर रखकर कोरोना वॉरियर्स का काम कर रहे हैं। बावजूद इसके कोरोना वायरस में इन कर्मचारियों को वेतन नहीं मिलना दुर्भाग्यपूर्ण है। इधर परिवहन निगम के एआरएम ने गोलमोल जवाब देते हुए कहा कि उनके द्वारा शासन को अवगत करा दिया है तथा जल्द ही सभी का पूरा वेतन भुगतान कर दिया जाएगा।
हाँ सर, ये अब ये देख ही रहे हैं आप, हम इस समय तक यहाँ तक हैं और सुबह से यहीं खड़े हैं और उसके बावजूद अब हमें अभी मार्च से अभी तक सैलरी तो मिली नहीं है और फिर भी हम उम्मीद कर रहे हैं कि शायद मिल जाए। अब खड़े होना पड़ेगा क्योंकि हालात कुछ ऐसे हैं कि इस वक्त महामारी का जो कोरोना का जो असर वो चल रहा है प्रकोप, उसकी वजह से हमें ड्यूटी करनी पड़ती है सर। अब साहब कहीं किसी के बच्चे स्कूल जाने वाले हैं, फीस के लिए पैसे नहीं है, कोई स्कूल की कापी किताब खरीदनी है उसके लिए पैसे नहीं है, तो ये चीज़ें ज़रूरी हैं सर। अगर मिल जाती तो बहुत बेहतर होता हम लोगों के लिए।
ये मार्च से सर नहीं मिली है अभी और तीसरा महीना पूरा हो जाएगा ये तीस तारीख को।
देखिए, जो भी कर्मचारी इस कार्य में लगे हुए हैं वो पूरी मेहनत से लगे हुए हैं, पूरे सहयोग से ड्यूटी कर रहे हैं और जब जब भी प्रशासन द्वारा गाड़ियों की मांग की जाती है हम गाड़ी प्रोवाइड करते हैं और सभी हमारे चालक परिचालक और जो भी स्टाफ है पूरी मेहनत से कार्य कर रहे हैं।
लगातार इस कोविड 19 महामारी के दौरान पूरे प्रदेश में रोडवेज कर्मचारी लगातार ढाई माह से अनिवार्य सेवाओं में होने के जिस तरह राज्य सरकार द्वारा दिशा निर्देश दिए जाते हैं, परिवहन निगम के कर्मचारी लगातार अपनी सेवाएँ द्वारे हैं। पर्वतीय मार्गों पर जाने पर चालक परिचालकों को कई जगहों ऐसी स्थिति आ जाती है कि उनको खाना भी नहीं मिल पाता। लगातार परिवहन निगम से यूनियन द्वारा मांग की गई। यूनियन द्वारा दिसंबर माह में माननीय उच्च न्यायालय नैनीताल में याचिका लगाई गई थी। याचिका में माननीय उच्च न्यायालय नैनीताल द्वारा स्पष्ट आदेश दिए गए थे कि परिवहन निगम कर्मचारियों को समय से वेतन दिया जाए। परिवहन निगम का लगभग जन कल्याणकारी योजनाओं का छियासठ करोड़ रुपए राज्य सरकार के पास बकाया है। अगर परिवहन निगम को राज्य सरकार हमारी जन कल्याणकारी योजनाएँ हिल लॉस का पैसा का अगर भुगतान करती है तो उसी से इन कर्मचारियों का तीन माह का लगभग ढाई माह हो चुके हैं। ये माह पूरा होने के बाद तीन माह हो जाएँगे, इसी से भुगतान हो सकता है।
मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने प्रदेश में कोरोना रिकवरी पर संतोष जताया है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ट्वीट करके कहा कि यह बहुत संतोष की बात है कि राजस्थान कोरोना मरीजों में सत्तावन प्रतिशत की रिकवरी रेट के साथ सभी राज्यों में शीर्ष पर है। यह हमारे डॉक्टरों, स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं और मरीजों की इच्छा शक्ति की कड़ी मेहनत के कारण संभव हो पाया है। राजस्थान में अब तक 3,422 रिकवर हो चुके हैं, वहीं 3,041 को अस्पताल से डिस्चार्ज किया जा चुका है। राजस्थान में कोरोना केसों का लगातार आना जारी है। प्रदेश में शाम पाँच बजे तक कोरोना पॉजिटिव के 131 केस नए सामने आए। इनमें डूंगरपुर में 33, जालोर में 22, उदयपुर में 13, जयपुर में 10, नागौर में 8, सिरोही और राजसमंद में सात सात, बीकानेर में 6, सीकर और अलवर में चार चार, जोधपुर में 3, जैसलमेर, कोटा, भीलवाड़ा, अजमेर, झुंझुनू और बाड़मेर में दो दो, झालावाड़ में एक संक्रमित मिला। वहीं यूपी से आया एक व्यक्ति भी पॉजिटिव पाया गया। इसके साथ कुल संक्रमितों की संख्या 6146 पहुँच गई। भरतपुर, जयपुर और सीकर में एक एक संक्रमित की मौत भी हुई। राजस्थान में कोरोना से अब तक 150 लोगों की मौत हुई है। देश के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के बलिदान दिवस के मौके पर प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय में पुष्पांजलि कार्यक्रम आयोजित हुआ। इस बार लॉकडाउन के कारण विचार गोष्ठियाँ और प्रभात फेरी जैसे कार्यक्रम नहीं हुए। पुष्पांजलि कार्यक्रम में प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष सचिन पायलट सहित पार्टी के विधायक, पदाधिकारी और मंत्रिमंडल के सदस्यों ने सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए राजीव गांधी के चित्र पर पुष्प अर्पित कर उन्हें याद किया। सभी कांग्रेसी नेताओं ने दो मिनट का मौन रखा। इस मौके पर पीसीसी चीफ सचिन पायलट ने कहा कि राजीव गांधी जी के आधुनिक भारत के निर्माण के लिए जो योगदान दिया वो अमूल्य है। उन्होंने कहा कि पहली बार कांग्रेस ने राजीव गांधी पर कोई विज्ञापन नहीं दिया है। इससे जो पैसा बचेगा उसका उपयोग श्रमिकों को वापस लाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। इसके अलावा सचिन पायलट ने भाजपा पर उत्तर प्रदेश में राजनीति करने पर भी निशाना साधा।
स्वर्गीय राजीव गांधी जो देश के प्रधानमंत्री रहे, कांग्रेस अध्यक्ष रहे, भारत रत्न उनकी पुण्यतिथि है, बलिदान दिवस है, हम सभी लोग उनको श्रद्धांजलि देते हैं।
राजीव गांधी जी का जो राजनीतिक जीवन था, बहुत कम था, लेकिन उन्होंने देश को एक नई दिशा दी और 21वीं शताब्दी के लिए देश की जनता को तैयार किया। हम सब उनके योगदान को आज स्मरण करते हैं, याद करते हैं। योगदान भी दिया, बलिदान भी दिया और एक ऐसी परंपरा बनाई जो मैं समझता हूँ बहुत आगे तक हम लोगों को उसका अनुसरण करना पड़ेगा। हम सभी कांग्रेस जन और सभी नौजवान और सब देश के लोग आज उनको बहुत भावभीन श्रद्धांजलि दे रहे हैं। क्योंकि संक्रमण कोरोना का पूरे देश में फैल रहा है और एआईसीसी ने कांग्रेस ने निर्णय लिया तो मैं समझता हूँ बहुत सराहनीय है कि एआईसीसी ने राजीव जी की याद में इस बार पहली बार कोई इश्तिहार नहीं दिया और जो भी वो पैसा इश्तिहार के लिए खर्च करते, उस पैसे को संक्रमण के लिए युद्ध जो हो रहा है उसमें मदद के लिए हम इस्तेमाल करेंगे।
चिकित्सा एवं आयुर्वेद मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा ने इम्यूनिटी बूस्टर की पैंतीस हजार बोतल वितरण के लिए जारी की। ये immunity booster Ayurvedic manufacturing association of Rajasthan द्वारा तैयार किए गए हैं। डॉक्टर शर्मा ने कहा कि कोरोना संक्रमण की रोकथाम की दृष्टि से इम्यूनिटी बूस्टर का महत्वपूर्ण उपयोग है। उन्होंने कहा कि आयुर्वेद सहित भारतीय चिकित्सा पद्धतियों में व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित करने की अपार क्षमताएं हैं। इस इम्यूनिटी बूस्टर में गिलोय, हल्दी, अश्वगंधा, पीपल, दालचीनी, नीम, सौंठ, काली मिर्च एवं तुलसी जैसी औषधियां शामिल हैं। विशेषाधिकारी आयुर्वेद डॉक्टर मनोहर पारिक ने बताया कि जयपुर जिले में बीस हजार, जोधपुर जिले में दस हजार एवं श्री गंगानगर जिले में पाँच हजार इम्यूनिटी बूस्टर वितरित किया जाएगा। इस इम्यूनिटी बूस्टर को कोरोना वायरस को वितरित किया जाएगा। जोधपुर के बावड़ी कस्बे में गत 17 मई को मुंबई से आया युवक कोरोना पॉजिटिव मिलने से प्रशासन में हड़कंप मच गया। बावड़ी कस्बे में मुंबई से बावड़ी पहुँचे युवक के सैंपल लेने के बाद आई रिपोर्ट में पॉजिटिव पाया गया, जिस पर तत्काल ही बावड़ी सीएचसी से डॉक्टर विशाल पुरोहित और डॉक्टर अनिल चौधरी की टीम के साथ कोरोना पॉजिटिव के घर पहुँचे, उसकी आने की ट्रेवल हिस्ट्री लेकर उच्च अधिकारियों को अवगत कराया। जानकारी के अनुसार भियाराम अपने परिवार सहित गत 17 मई को मुंबई से बावड़ी आया। बावड़ी सीएचसी में सैंपल लिया गया, जिसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आने पर प्रशासन में हड़कंप मच गया। कोरोना पॉजिटिव के संपर्क में आने वाले 100 के आसपास लोगों के सैंपल लिए। डॉक्टर अनिल चौधरी ने बताया कि ट्रैवल हिस्ट्री में सोयला के कुछ लोग इसके साथ सफर करके आए थे, जिनका सैंपल लिया गया। इसी के साथ कोरोना पॉजिटिव के मोहल्ले में करीब 70 से अधिक लोगों के सैंपल लेकर जांच के लिए भिजवाए गए। प्रशासन ने सभी को अपने घरों में रहने की सलाह दी। बावड़ी उपखंड के भवात गाँव में भीषण गर्मी में पक्षियों के लिए परिंदे लगाए गए। व्हाट्सएप ग्रुप मिशन भवात का विकास के तत्वाधान में लॉकडाउन और भीषण गर्मी को देखते हुए बेजुबान पशु पक्षियों के लिए भी दाना पानी का इंतजाम करने का संकल्प लिया। इसमें ग्रुप के सदस्य दिनेश विश्नोई ने बताया कि कोविड 19 जैसी महामारी के समय समस्त देशवासी एक दूसरे की मदद कर रहे हैं, परंतु पृथ्वी पर मनुष्य के साथ साथ अनेक जीव जंतु पशु पक्षी भी निवास करते हैं। गर्मी का प्रकोप भी बढ़ गया है और ऐसी परिस्थिति में मनुष्य के साथ साथ हमें पशु पक्षियों का भी ध्यान रखना चाहिए। इसको लेकर हमने भी उन्हें रोजाना दाना पानी डालने का संकल्प लिया है। उन्होंने बताया कि सभी घरों के बाहर और सार्वजनिक स्थान पर पानी के परिंदे लगाए जाएं ताकि मनुष्य के साथ साथ पशु पक्षी भी इस भयानक स्थिति का सामना कर सके।
गर्मी में पशु पक्षियों के लिए पानी की कमी को देखते हुए भवात गाँव में सार्वजनिक स्थान पर घरों के बाहर पानी के परिंडे लगाए गए। इसमें ग्रुप के सदस्य कांस्टेबल बंशीलाल, महिपाल विश्नोई, अशोक एडवोकेट, महेंद्र माचरा, भंवर बालियान, गंगाराम और चौधरी ग्रुप के सदस्यों ने नियमित रूप से परिंडों की देखभाल और नियमित पानी डालने की ज़िम्मेदारी ली। इस बुलेटिन में ये थी अभी तक की खास खबरें। देखते रहिए द एंगल. नमस्कार।